रामलला का दर्शन करने वाले पहले राष्ट्रपति होंगे रामनाथ कोविंद, ऐतिहासिक होगी अयोध्या यात्रा। राज्यसभा में हंगामे को लेकर भावुक हुए वेंकैया नायडू, बोले सदन की पवित्रता हुई तबाह। आतंकी साजिश नाकाम, कश्मीर के बांदीपोरा में हथियारों का जखीरा बरामद, जारी है तलाशी अभियान। देश में कोविशील्ड और कोवैक्सीन की मिक्स डोज की स्टडी को मंजूरी, कोरोना पर होगा डबल वार। अयोध्या के पीठाधीश्वर परमहंस ने दी चेतावनी, कहा दो अक्टूबर तक भारत हिंदू राष्ट्र घोषित न हुआ तो लेंगे जल समाधि। नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं prime tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं देश और दुनिया की तमाम खास खबरें। बुंदेलखंड और सेंट्रल यूपी के जिलों में बाढ़ प्रभावित जिलों में राहत कार्य जारी है। जलस्तर घटने से सभी जिलों में राहत महसूस की जा रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंगलवार को यमुना और बेतवा में उफान से बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का हवाई सर्वेक्षण किया। उन्होंने कहा कि बाढ़ प्रभावितों की मदद में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। उन्होंने राशन सामग्री देकर लोगों का हालचाल जाना। दोनों नदियों के बीच बसे हमीरपुर शहर को बाढ़ के खतरे से बचाने के लिए पुख्ता इंतजाम कराए जाने की घोषणा की। बता दें कि सी एम ने सभी प्रभावितों को तत्काल राहत सामग्री देने की बात कही है। चोरी की घटनाएं रोकने के लिए पुलिस को पेट्रोलिंग करने के भी निर्देश दिए। इसके बाद पत्रकार वार्ता में उन्होंने यमुना बेतवा नदियों से हमीरपुर को बाढ़ से बचाने के लिए परियोजना बनाकर स्थायी समाधान कराए जाने के निर्देश दिए। उधर बांदा, जालौन, हमीरपुर, उन्नाव, इटावा, औरैया, फतेहपुर और फर्रुखाबाद में नदियों का जलस्तर कम होने से लोगों ने राहत महसूस की। प्रशासन की ओर से राहत कार्य जारी है। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहे जाने वाले पत्रकारों पर दबंगों के हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं है। ताजनगरी आगरा में वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर सज्जन सागर के घर पर देर रात दबंग भूमाफियाओं ने हमला बोल दिया। इस दौरान दबंग भूमाफियाओं ने उनके घर के दरवाजे तोड़ दिए थे और पथराव और फायरिंग की। पीड़ित पत्रकार की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। वहीं इस मामले में पुलिस ने लूट और अन्य नौ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है। वहीं वरिष्ठ पत्रकार सज्जन सागर के घर हुई घटना के बाद आगरा के राजनीतिक पार्टी के नेताओं ने भी इस घटना की कड़ी शब्दों में निंदा की है। वहीं प्रसपा नेता सहित कई नेता पत्रकार सज्जन सागर के घर पहुंचे। उन्होंने पत्रकार और उनके परिजनों से मुलाकात की। साथ ही बी जे पी विधायक राम प्रताप सिंह चौहान ने भी पीड़ी इस घटना की कड़े शब्दों में निंदा की है और जिलाधिकारी लेकर से लेकर एस एस पी तक से आरोपियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की है।
से ये एक बड़ी गंभीर घटना है। सज्जन सागर जी एक अच्छे पत्रकारों में जिनकी यहाँ गिनती होती है और साथ साथ अच्छे इंसानों में गिनती होती है, उनके साथ में ये घटना होना ये एक तरह से आ, केवल उनके ऊपर घटना नहीं हुई है, बल्कि सीधी सीधी प्रशासन को चुनौती दी है और इसमें निश्चित रूप से कड़ी कार्रवाई होगी। और जो अवैध धंधे यहाँ चलते हैं उन पर भी चोट होगी, क्योंकि अगर कोई सच्चे व्यक्ति को इस तरह की घटना करेगा, और मैं प्रशासन से भी कहना चाहता हूँ, संबंधित थाने से भी कहना चाहता हूँ कि कहीं भी इसमें हील हवाली ना हो।
क्योंकि हम आपको बताना चाहेंगे कि जो पत्रकारिता एक लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है, और आज अगर इस पूरे uttar pradesh में कहें तो पूरे uttar pradesh में जंगल राज कायम है, कोई भी अपने आप को सेफ नहीं मान रहा है। और ये सबसे बड़ी घटना है। आप हिम्मत देखिए इन अपराधियों की, मैं तो अपराधी ही कहूँगा क्योंकि ये भूमाफिया पहले भी कई बार जेल जा चुके हैं, ज़मीन बेचने में, नजूल की जगह बेचने पे जेल जा चुके हैं। उसके बाद और जो हमारे पत्रकार भाई सज्जन सागर जी के यहाँ जो इन्होंने हमला किया, इनकी ताकत देखिए, सत्रह से अट्ठारह जने घर पर खुलेआम सरिया, डंडे, कुल्हाड़ी लेकर जो हमला कर रहे हैं। मैंने देखा कि दरवाजे तक की लकड़ियाँ तक छिल गई हैं, तो इसका मतलब कुल्हाड़ी उनके पास है। अगर आप समझदारी का काम नहीं लेते हमारे भाई और ऊपर नहीं भागते, अपने आप को बचाते नहीं, परिवार को इन्होंने सबसे जो सेव किया, ये सबसे अच्छी काम किया। और मैं चाहूँगा कि इनके साथ जो ये जो मुकदमा हुआ है ये तो जेल जाए जाए, प्लस प्रशासन के द्वारा इनको भूमाफिया भी घोषित करें और इन पे।
फतेहपुर के जाफरगंज थाना क्षेत्र में लोक सेवा प्रबंधक एवं राज्य कारागार मंत्री जयकुमार जैकी ने एस डी एम के साथ बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा किया। पानी अधिक होने की वजह से मंत्री जयकुमार जैकी को गांव पहुंचने के लिए नाव का सहारा लेना पड़ा। गांव पहुंचते ही ग्रामीणों ने मंत्री से अपनी मुख्य मांग सड़क निर्माण को पूरा करने का वादा लिया। साथ ही मंत्री ने लोगों को विश्वास दिलाया है कि इस बाढ़ में जिन गरीब परिवारों के घर गिरे हैं या वो आवासहीन है, उन्हें मुख्यमंत्री आवास का लाभ दिया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस आपदा में जिला प्रशासन लोगों की सेवा में लगा हुआ है। जो भी पीड़ित परिवार है उन्हें सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है। साथ ही उनके भोजन की उचित व्यवस्था शासन स्तर पर की गई है।
खबर फिरोजाबाद से है, जहां खैरगढ़ थाना क्षेत्र में कुछ दबंगों ने झाड़ फूंक करने वाले बाबा और उसकी पत्नी की जमकर पिटाई कर दी। स्थानीय लोगों ने मामले की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। कानपुर देहात में यमुना के बढ़ते जलस्तर के कारण कई गांव जलमग्न हो गए हैं। इसी क्रम में जिलाधिकारी व पुलिस अधीक्षक ने जैसलपुर गांव का जायजा लिया और लोगों को राहत का आश्वासन दिया। वहीं मौके पर जिलाधिकारी ने निर्देश दिया है कि सभी बाढ़ प्रभावित इलाकों के लोगों को खाने पीने की और राहत सामग्रियां उपलब्ध कराई जाए। साथ ही डी एम ने संबंधित समस्याओं का संज्ञान लेते हुए आवश्यक कार्रवाई के भी अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। लखीमपुर खीरी में एक तेज रफ्तार बस ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। इस हादसे के दौरान एक बाइक युवक बाइक सवार युवक की मौत हो गई, जबकि एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। स्थानीय लोगों ने मामले की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और घायल युवक को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया है। वहीं इस घटना के बाद से मृतक के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मुरादाबाद के मुंडा पांडे थाना क्षेत्र में एक तेज रफ्तार बस अनियंत्रित होकर डिवाइडर से टकरा गई। इस हादसे के दौरान बस खाई में पलट गई। वहीं बस में बैठे करीब बारह से अधिक यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों ने तत्काल इस पूरे मामले की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। वहीं इस मामले में एस पी सिटी अमित कुमार ने बताया कि उन्होंने घटनास्थल का निरीक्षण किया है। साथ ही इस मामले में पुलिस लगातार जांच में जुटी हुई है।
जो एक्सीडेंट से मरीज हैं उसमें अभी चौदह मरीज हमारे चिकित्सालय में आ चुके हैं। चौदह मरीजों को भर्ती कर लिया गया, उनका उपचार चल रहा है। उसमें से एक राम सेवक नाम का मरीज है जिसके पैर में फ्रैक्चर है। बाकी सभी मरीज बिल्कुल ठीक हैं और उनके ट्रीटमेंट बराबर चल रहा है। छोटी छोटी चोटें हैं जिनको ड्रेसिंग कर दिया गया है, पट्टी कर दी गई है, इंजेक्शन लगा दिए गए हैं। बाकी जिसको ज़रूरत है वो इंजेक्शन फ्लूइड सब बराबर चल रहा है। सारे मरीज सेटल्ड हैं, सभी के एक्सरे हो रहे हैं।
ये थाना मूंढा पांडे क्षेत्र में हाईवे पे एक बस पलटने की सूचना प्राप्त हुई थी। ये डबल डेकर बस थी जो डिस्ट्रिक्ट सीतापुर से हरियाणा में पानीपत में जा रही थी। इस बस में नब्बे से सौ लोगों की संख्या अभी तक बताई जा रही है। इसमें जो घायलों की संख्या है वो उन्नीस है। इसमें सभी का उपचार चल रहा है, सभी की स्थिति सामान्य बताई गई।
प्रतापगढ़ के लालगंज कोतवाली पुलिस ने लूट और डकैती का बड़ा खुलासा किया है। बता दें कि तीस जून को आरोपियों ने लूट की घटना को अंजाम दिया था। वहीं पुलिस ने इस मामले में आठ अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों के पास से अवैध पिस्टल, तमंचा और बारूद भी बरामद किया। हालांकि पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार करके मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है।
ये देखिए, तीस छः दो हज़ार इक्कीस को रानीगंज कैथोला थाना क्षेत्र लालगंज में एक घटना हुई थी, जिसमें कि एक डकैती की गई थी। इसमें एक आड़ती व्यापारी के साथ डकैती की घटना को अंजाम दिया गया था। उनका एक मोबाइल फ़ोन और करीब सत्तर हज़ार रुपये की उसमें डकैती हुई थी। इस संबंध में लगातार हमारी स्वॉट टीम के द्वारा, सर्विलांस की टीम के द्वारा और थाना लालगंज की टीम के द्वारा प्रयास किया जा रहा था और बीती रात एक डकैती की योजना बनाते हुए मुठभेड़ के दौरान इसमें आठ अभियुक्तों को इसमें गिरफ्तार किया गया है और इनके पास से जो घटना में आ, लूटा गया मोबाइल था और करीब बीस हजार रुपये, घटना में प्रयुक्त हुई मोटरसाइकिल और इसमें तमंचा, पिस्टल और जिंदा खोखा कारतूस इनके पास।
वहीं खबरों के बीच रुकेंगे और इस वक्त की बड़ी खबर जौनपुर से सामने आ रही है। गोमती नदी का बड़ा जलस्तर, शाही पुल के पास स्थित गोमतेश्वर महादेव मंदिर में पानी से डूबा, घाटों की सीढ़ियां पानी में डूबी, नदी किनारे रहने वाले लोगों के लिए भारी समस्या। तो गोमती नदी का जलस्तर बढ़ गया है, खतरे के निशान से ऊपर गोमती नदी का जलस्तर बढ़ गया है। घाटों की सीढ़ियां तक पानी से डूब गई हैं। जौनपुर से बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। नदी किनारे रहने वाले लोगों के लिए आफत। तस्वीरें देख सकते हैं, शाही पुल के पास स्थित गोम, गोमतेश्वर महादेव मंदिर पानी में डूबा। तो आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरह पानी में ये पूरा मंदिर डूब चुका है। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की कानपुर से सामने आ रही है। नामी गुटखा कंपनी पर बड़ी कार्रवाई, कंपनी मालिक को डी जी आई सी ने हिरासत में लिया। टैक्स चोरी के आरोप में हुई बड़ी कार्रवाई। छापे में चार सौ करोड़ के अवैध ट्रांजैक्शन के मिले थे सबूत। तो नामी गुटखा कंपनी पर बड़ी कार्रवाई हुई है। कंपनी मालिक को डीजीसीआई ने तलब कर दिया है। टैक्स चोरी के आरोप में बड़ी कार्रवाई की गई है।
वहीं बाकी बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं। संभल पुलिस लगातार अपराधियों के खिलाफ विशेष अभियान चला रही है। इसी कड़ी में पुलिस ने दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों के पास से चोरी की चौदह मोटरसाइकिल भी बरामद की है। पुलिस ने आरोपियों की निशानदेही पर कुछ और बदमाशों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से पुलिस ने दस लीटर अवैध शराब भी बरामद की। हालांकि पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार करके मामले की जांच शुरू कर दी है।
आज एस ओ जी की टीम और रजपुरा थाने की पुलिस के द्वारा दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। इनके नाम फिरोज आलम और फहीम हैं, दोनों मुरादाबाद जनपद के रहने वाले हैं। इन दोनों को एक चोरी की स्कूटी के साथ गिरफ्तार किया गया था। बाद में इनकी निशानदेही पर चौदह अन्य मोटरसाइकिलें अलग अलग जगह से बरामद की गईं। इनको कनेक्ट करके इनके जो ओनर्स हैं उनसे संपर्क करके उनको देने की व्यवस्था कराई जा रही है। इन दोनों को जब इनसे आगे पूछताछ हुई है तो ये पता चला कि इनका एक साथी है जो शाहनवाज है, वो पुराना एच एस है और वो भी इस मामले में शामिल था। उसकी गिरफ्तारी का प्रयास किया जा रहा है। इस पूरे मामले का खुलासा करने के लिए टीम को पांच या
बाढ़ के कहर से पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है। हर तरफ सिर्फ पानी का सितम है। नदियों के किनारे रहने वाले लाखों लोग पानी के कोहराम से परेशान हैं। बारिश और बाढ़ से प्रशासन और सरकार की नाकामी साफ तौर पर नजर आती है। हर साल बाढ़ से हजारों घर जलमग्न हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद भी पहले से तैयारियां नहीं की जाती हैं। सबसे पहले ले चलते हैं आपको बलिया और दिखाते हैं कि वहां बाढ़ से क्या हाल हुआ है।
मोहल्ला वासियों से बार बार आग्रह किया जा रहा है कि पानी बहुत तेज बढ़ रहा है, आप अपने घर से बाहर निकले। एन डी आर एफ की टीम आपके घर के पास पहुंची है, आप अब उसमें बैठकर सुरक्षित स्थान पर जाएं।
आ नहीं तो आप लोग समझिए, मेरा लास्ट रिक्वेस्ट है, कृपया सभी मोहल्लावासियों से मेरा नम्र निवेदन है कि आप लोग अपनी मकान में ताला देकर अपनी सुरक्षित स्थान पर जगह पधार लीजिए।
इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा तो लगा ही चुके होंगे कि यहां हालात कैसे हैं। जहां तक नजरें जाती हैं वहां बस पानी ही पानी नजर आता है। लोग परेशान हैं, डरे हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि जाएं तो जाएं कहां, करें तो करें क्या। सबसे पहले ले चलते हैं आपको बलिया। यहां नदी का स्तर लोगों को डरा रहा है। नदियों की चाल ऐसी है मानो सब कुछ उसमें समा जाएगा।
बलिया में लगातार जिला प्रशासन के द्वारा मुनादी कर सभी लोगों से घरों को खाली करने के निर्देश दिए जा रहे हैं। जरा आप भी सुनिए कि आखिर चेतावनी कैसे जारी की जा रही है।
आप लोग सभी लोग को मेरा नर्म निवेदन है कि अपनी मकान में ताला देकर और बाहर निकल जाए। मेरा लाल ये रिक्वेस्ट है, नहीं तो आप लोग जानिए आप लोग का मकान भी एक मकान अगर ढह जाएगा तो सारी मकान आप लोग का एकदम तरह है। आज जान है तो जहान है।
सुना आपने कि आखिर क्या चेतावनी जारी की गई है। आप घरों में ताला दे दें और बाहर आ जाएं, वरना बड़ी घटना घट सकती है। बाढ़ के काल से लोगों को बचाने के लिए प्रशासन भी हर संभव प्रयास कर रहा है। एस डी एम जुनेद अहमद ने कहा, अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और कुछ लोग घर से निकलने को तैयार नहीं हो रहे हैं। एस डी एम की माने तो कुछ लोग बस घरों में हैं और वहां से सुरक्षित स्थानों पर जाने के लिए तैयार नहीं हैं।
अभी ये चल रहा है, अभी लोग इतनी जल्दी रेडी नहीं हो रहे हैं यहाँ से मूव करने के लिए, तो उनको कन्विंस किया जा रहा है कि यहाँ से मूव कर जाएं ताकि जो ख़तरा है वो कम हो जाए। यहाँ स्कूल है, गवर्नमेंट जी जी आई सी है, उसमें वहाँ पे इनसे कन्विंस किया जा रहा है कि वहाँ पे चले जाएं, बट ये लोग आ नहीं रहे हैं, तो हम लोग और ट्राई करते हैं इनको कन्विंस करने का कि ये लोग मूव कर जाएं यहाँ से।
बाढ़ से बचने के लिए घरों में कैद होना ठीक नहीं है। इलाकों में पानी इतना भरा है कि घरों में रहना सुरक्षित भी नहीं है। सरकार द्वारा बचाव एवं राहत कार्य जोरों शोरों से चलाया जा रहा है। हमारे द्वारा एन डी आर एफ के अधिकारी से बात करने पर उन्होंने बताया कि जिला प्रशासन का निर्देश मिला है कि शहर के कुछ क्षेत्रों में लोग बाढ़ से घिर गए हैं, जिन्हें निकालने की जरूरत है। उनके निर्देश पर महिलाओं, पुरुष और बच्चों को
हर साल आफत की ये बाढ़ लोगों के लिए काल बनकर आती है। हजारों लोग हर साल बेघर हो जाते हैं और सरकार कुछ नहीं कर पाती। वैसे आफत की तस्वीरें किसी एक जिले की नहीं बल्कि कई ऐसे जिले हैं जहां बाढ़ का कहर बनकर लोगों की जिंदगी में आया है। अब दिखाते हैं आपको फतेहपुर की तस्वीर।
गांव में चलती नाव इस बात की तस्दीक दे रही है कि यहां यमुना नदी ने कैसे लोगों के जीवन पर असर डाला है। जिस गांव में कभी बच्चे खेला करते थे, बुजुर्गों की पंचायतें बैठा करती थी, आज वो गांव नदी में तब्दील दिखाई दे रहा है। यमुना के बढ़ते जलस्तर ने तटवर्ती इलाके के परसेड़ा और तपसौरा गांव की मुसीबत बढ़ा दी है। यहां अब तक कई परिवार बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। कई लोगों का आशियाना छिन गया है। बूढ़े बच्चे सब बेघर हो गए हैं।
यहाँ पे कई घरों की तो बुरी हालत हो चुकी है, जिसमें करीब सौ घर के आसपास जो है वो पानी से भर चुके हैं और कुछ घर तो ऐसे हैं करीब दर्जन से ऊपर होंगे ऐसे कि जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं और बहुत ज़्यादा गरीब भी हैं। ना तो उनको निकलने की कहीं पर जगह मिल रही है, चारों तरफ पानी भरा हुआ है और घर में अपने छत के ऊपर सामान रख करके लोग उल्टा सीधा जैसे हो पा रहा है उनसे वो व्यवस्था करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं।
गांव की तस्वीर किसी नदी से कम नहीं दिखाई देती। यहां से सड़कें नदारद हैं, गलियां गायब हैं और घर पानी में डूबे हुए हैं। और तो और लोग भी पानी में डूबे नजर आ रहे हैं। ये मंजर इतना खौफनाक है कि कोई भी घटना कभी भी हो सकती है। प्रधान का आरोप है कि यहां कोई भी ध्यान देने वाला नहीं है, खुद की मदद आप खुद ही करिए, यानी सवारी सामान की खुद ही जिम्मेदार है।
प्रशासन की बात रही तो ना तो यहाँ पे एस डी एम साहब आ रहे हैं, ना तो डी एम महोदया आ रही हैं। दो दिन से मैं सुनता चला आ रहा हूँ कि ये लोग आएंगे और यहाँ पे निरीक्षण करेंगे, कुछ ना कुछ आश्वासन देंगे लोगों का, तो लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं।
यहां रहने वाले लोगों ने यह भी आरोप लगाया है कि यहां लोगों को खाने तक को नहीं मिल रहा है।
लोग रोजमर्रा की चीजें जो हैं उनको उपलब्ध नहीं हो पा रही हैं, न वो अपनी साग सब्जी ला पा रहे हैं। यहाँ तक कि उनको आटा पिसाने में भी बड़ी दिक्कत हो रही है। बिजली नहीं आ रही है, लोगों के आटा नहीं पिस रहे हैं और इसके अलावा लोगों के जो घर गिर रहे हैं उनके सामने बड़ी भीषण समस्या है।
बाढ़ से हालात ऐसे पैदा हो जाते हैं कि जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। लोग सड़क पर आ जाते हैं और खाने के लिए दो वक्त की रोटी नहीं मिलती है, लोग बेबस हो जाते हैं। बढ़ते हैं आगे और ले चलते हैं आपको सीधे हमीरपुर और दिखाते हैं कि बाढ़ से वहां कैसे जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है।
तस्वीरें देख आप घबरा गए होंगे कि आखिर ये गांव है या फिर समुद्र, लेकिन आप घबराएं नहीं, ये कोई समुद्र, नदी या तालाब नहीं है, ये है हमीरपुर, जो आज पानी पानी हो गया है। मुख्य सड़कों पर चेतावनी जारी की गई है कि आगे बाढ़ के कारण रास्ता अवरुद्ध है, कृपया आगे ना जाएं। जो ये तस्वीर देख लेगा वो भला आखिर आगे जाएगा ही क्यों। गाड़ियां डूबी हुई हैं, सड़कों का संपर्क मार्ग टूटा हुआ है, लोग नाव के सहारे आ जा रहे हैं।
टिकरौली के पास में पानी भरा हुआ है नदी में, इसमें पुल में, और यहाँ नाव के द्वारा आवागमन होता है और लोग नाव से क्रॉस करके इस पार से उस पार जा रहे हैं।
गांव के प्राथमिक स्कूल से लेकर गांव के मैदानों तक, खेत खलियानों तक सब पानी में लबालब डूबे हुए हैं। लोग दिखाई नहीं दे रहे हैं। गांव में सिर्फ पानी का साया है और इस साय में सब कुछ समा चुका है। जहां एक तरफ ग्रामीणों को अच्छा खासा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, वहीं प्रशासन अपनी आधी अधूरी तैयारियों को लेकर अपनी पीठ थपथपाता हुआ दिखाई दे रहा है।
बाढ़ को लेकर के हमारी पूरी तैयारी है। सबसे पहली चीज़ तो हमारा अलर्ट सिस्टम जो है बराबर काम कर रहा है। जब भी पानी मेरा माता टीला डैम से या वहाँ से कोटा बैराज से चलता है तो हमें सूचना मिलती है, उसी हिसाब से गांव में अनाउंस करा दिया जाता है कि कहीं पे कितना पानी बढ़ेगा। और अभी जो है जमुना में तो धीरे धीरे घटते क्रम में बढ़ रहा है, लेकिन बेतवा में थोड़ा पानी बढ़ा है तो शाम तक लगभग एक मीटर और बढ़ने की संभावना है।
फिलहाल अब देखना यह होगा कि आखिर बाढ़ की विनाश लीला से लोगों को कब राहत मिलती है, क्योंकि बाढ़ का दंश झेल रहे ग्रामीण काफी परेशान और हताश दिखाई दे रहे हैं। किसानों की फसलों की भी बर्बादी हुई है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर इनको राहत कब और कैसे मिलेगी, ये एक बड़ा सवाल है। बलिया से अखिलेश, फतेहपुर से अमरदीप और हमीरपुर से ब्रजेश की खास रिपोर्ट।
मोहल्ला वासियों से बार बार आग्रह किया जा रहा है कि पानी बहुत तेज बढ़ रहा है, आप अपने घर से बाहर निकले। एन डी आर एफ की टीम आपके घर के पास पहुंची है, आप अब उसमें बैठकर सुरक्षित स्थान पर जाएं।
और नहीं तो आप लोग समझिए, मेरा लास्ट की रिक्वेस्ट है, कृपया सभी मोहल्लावासियों से मेरा नम्र निवेदन है कि आप लोग अपनी मकान में ताला देकर अपनी सुरक्षित स्थान पर जगह पधार लीजिए।
फिलहाल के लिए बस इतना ही। जल्द हाजिर होंगे, देखते रहिए prime tv.